फ्रेंट सबसे पहले तो मैं आपसे माफी चाहूँगा कि इस वीडियो में आपको 50 questions ही देखने को मीलेगा, 10 questions कर अंटरफेस का नहीं देखने को मीलेगा, क्यूंकि थोड़ा सा बीजी था, साम को घर पे नहीं था मैं, इस वैसे questions को मैं सेट नहीं कर पया हूँ, लेकिन जो questions 50 questions काफी अच्छे questions है, वीडियो को एंड तक देखें और बताई कि कितना स्कूर आप कर सकते हैं, सबसे पहले बात करते हैं कि कल की Q में जो मैंने questions पूछा था, उसके राइट अंसर के, तो questions ये था कि भीम बेट का गुफ़ा किस राची मिस्तीत है, तो काफी लोगों ने स प्रयान से दिया था, वेम वेटका की गुफ़ा, मद्य प्रदेश की राइसें जीले मिस्तीत है, ध्यान रखेंगे, option D यहां पे correct answer हो जाता है, सबसे पहला questions ये कि अकबर के सासन में महाबारत का फारसी भासा में अनुवाद किया गया था, वो किस नाम से जाना जाता है, तो महाबारत का फारसी में वाद जो किया गया था, आपको पता दू कि अकबर के आदेश पर बदायनुई ने किया था, रज नामा के नाम से, option B को टिक करेंगे, second questions ये कि परवतों के पदो, यानि कि foot hills अथार्थ किसी परवत के साहारे इस्थित पठार को कहा जाता है, right answer will be option B, परवत पदी ये पठार कहते हैं, इसी को एक और नाम से जानाता है, गिरी पाद प्रदेश ठीक है, तो ध्यान रखेंगे, third questions ये कि परश्थित की संतुलन बनाया रखने के लिए नियूंतम वन आवरन अनिवार रहे हैं, right answer will be option D, संपुन भूमी का 33 प्रतिसत, option D को टिक करेंगे, fourth questions ये कि भारत में किस वर्श परियावरन संडक्षन अधिनियम पारित किया गया था, ये questions बहुत ज़्यादा important है, सूपर से भी ज़्यादा सूपर गई है, परियावरन संडक्षन अधिनियम का पारित किया गया था, अगर यहाँ पे थोड़ी सी भी अगर आप गलती करते हैं, तो definitely fins बहुत बड़ी लाप्रवाही होगी, ध्यान दीजेगा, इस questions का तो सही answer option D है, 1986, ठीक है, 1986 में परियावरन संडक्षन अधिनियम पारित किया गया था, अगर जिन लोगों ने 1972 को टिक किया, तो मैं आपको बता दूँ, कि 1972 में वन ने जिव संडक्षन अधिनियम था, ठीक है, और अगर हम यहाँ पर बात करें, 1980, तो 1980 में वन संडक्षन अधिनियम था, यह मैंने आपको एक बार पहले भी ट्रिक के मादब से याद करा था, अगर आप हमारे regular viewer है, तो आपको यह चीज बता होगा, चलिए, next question जीए कि निलगीरी पहाड़ियों में पेड़ की समानने जाती है, निलगीरी पहाड़ियों में पेड़ की समानने जाती है, option D, tog, या फिर saugon कह सकते हैं, option D को ठीक करेंगे, नेक्स्ट वण की निमली खित में से कौन उष्ने कटी बंधी एग घास का मैदान के अंतरगत नहीं आता है, उष्ने कटी बंधी एग घास के मैदान के अंतरगत कौन नहीं आता है, तो ध्यान देजेगा, यहाँ पर सही आंसर मारा होगा, downs, जो आता है, वो सिटोशने घास के मैदान के अंतरगत आता है, हम यहाँ पर पढ़ सकते हैं कि सिटोशने कर्टी बंधी घास के मैदान के अंतरगत प्रेरी, PP,Pampas, Weild, Downs, Steps, यह आते हैं, प्रेरी जो हों पता हैं अमेरिका और कैनड़ा के होता है, पंपास जो होता है कहते हैं अर्जेंटीना वेल्ड जो होता है यह अफ्रिका का है चीक है सितोस निखास डाउंस अस्ट्रेलिया का और स्टेपीज यूरेसिया कह सकते हैं चीक है ना चलिए नेक्स्ट्ट क्या कि उस ने कटी बन दीया अधर 15 जड वन के सम्मण में नीमली कित में से कौन सा कथन्स रही है तो बताएं कि निमलिकित में से कौन सा कथन सही है पहला पॉंट्स कर रहा है कि डेड़ सो सेंटिमेटर से कम वर्षा प्राप्त करने वाले वन पायजाते हैं बिल्कुल सही उधारन के तौर पर हम बात करें तो साल सगौन बास आदी इसके अंतरिगत आते हैं तो दोनों के द अप्सन सी यहां पर करेक्ट आंसरों को आशिया जो महाद्विप है सबसे बड़ा महाद्विप माना जाता है और यहां पर छोटा सा पॉइंट हम पढ़ सकते हैं कि एस्या या फिर जंबुद्विप अकार और जनसंक्या दोनों की दिश्टी में बिश्व का सबसे बड़ और यहां पर पढ़ सकते हैं कि पस्ची में इसकी सीमा यूरोप से मिलती है हलांके इन दोनों के बीच कोई सर्व मान या फिर स्पस्ट सीमा निर्धारित नहीं है एस्या और यूरोप को मिला करके कभी-कभी यूरेशिया भी कहा जाता है यह पॉइंट याद रखेगा चल का और इंडोचीन का प्रेव यह तीनों की तीनों एसिया महादीप में प्रमुख प्रांत है प्रांत नगा प्राइदीप प्रांत न्यक्षे क no-nay की बिक्विचु का सबसे बड़ा प्राईदीप निमनि लिखीत में सेगं लेकिन सցAm से बढ़ीए बिक्विच्ट को नहीं समझ पाएंगे विसू का सबसे बड़ा प्रयदीप कौन सा है तो यहां पर मारा सायान सोगा अरब का प्रयदीप छेओ विसू का सबसे बड़ा प्रयदीप माना जाता है याद रखेगा नेक्स्ट वन क्या करा है कि अकबर के सासनकाल में भुराजस्व सुधार के लिए कौन उत्तर दाई था राजा टोडर्मल ठीक है टोडर्मल कुम जानते बी को टिक करेंगे नेक्स्ट क्वेशन यह कि अकबर दवरा बनाए गए उपासना भवन या फिर पूजागरी का क्या नाम था तो इबादत खाना ओपसन सी को टिक करेंगे चोटा सा क्वेशन जल्दी से कमिन करके बताइए कि इबादत खाना किस थापना कब की गए थी अकबर के दवरा नेक्स टोन ये की निमली खित में से किस महाद्वीप को मानव घर कहा जाता है किस महाद्वीप को मानव घर कहा जाता है तो एस या महाद्वीप को मानव घर के नाम से जानते हैं एक को टिक करेंगे नेक्स टोन ये की निमली खित में से कौन सा छेतर भारत के सकल घरेल उत्पाद यानि की GDP को सरवादिक योगदान देता है सरवादिक जो योगदान देता है वो कौन सा चेतर है तो तृतियक चेतर option C को टिक करेंगे और ध्यान रखेगा तृतियक चेतर को सीवा चेतर के नाम से भी जाना जाता है राष्ट्य विकास परिषद का गठन किस वर्स किया गया था ये questions भी बहुत ज़्यादा important है राष्ट्य विकास परिषद का गठन 1952 में किया गया था ठीक उनीस सो बावन एक चीज और ध्यान रखेंगे और रत्यक्ष कर प्रनाली में सुधार से सम्भनतित है एको टिक करेंगे next questions बनता है कि कौन से संस्था भारत में राजकोसिय नीती को त्यार करती है वीत मंत्राले ज्य हो राजकोसिय नीती को त्यार करता है A को टिक करेंगे Next questions बनता है कि किस यूद में बाबर ने जिहाद का नारा दिया तमगा नामक कर को समाप्त किया यूद जितने के उपरांत गाजी की उपाधी धारन के Right answer will be option A खानवा का यूद ठीक है खानवा का यूद option A को टिक करेंगे जो कि बाबर और राड़ा संगा के मद्ध हुआ था और इसी यूद में विजय के उपरांत इसने गाजी की उपाधी धारन के थे Next questions की निमलिखित कत्रों पर विचार कीजिए First और second point को पड़ी और बताई को प्रोक्त में से कौन सा कथन सही है तो यहां पर दीखे अगर हम बात करें First point की तो समिधान के नुच्छेद 88 88 में भारत के महानेवादी के समान्द में बात कही गई है यह point गलत है भारत के महानेवादी के समान्द में बात Article 76 में कही गई है ठीक है यह point गलत हो जाता है महानयवादी की न्यूकती राष्टपाती के दौर अखी जाती है ये पॉइंट बिल्कुल सही है तो फर्स्ट गलत है सेकंड सही है इसलिए उप्सन हम B को टिक करेंगे उप्सन B विल बी करेक्ट आंसर ठीक है ना नेक्स्ट विल ये कह रहा है कि निमली खित में वह विक्ती कौन है जो संसद सदस्द से नहीं होता है लेकिन जिसे संसद को संबोधित करने का अधिकार है तो देखें इस question का right answer क्या है अपने article उपर में 88 देखा था और यही है article 88 के भारत का attorney general को संसद का सदस्द से नहीं होता है लेकिन उसे अधिकार देता है कि वो संसद को संबोधित कर सकता है लेकिन मतदान करने का अधिकार इनको नहीं होता है ठीक है next questions की सदस्य न होते हुए भी निमली खित में से संसद के किसी भी सदन की करेवाही में हिस्सा ले सकता है लेकिन मत देने का अधिकार के भीना ठीक है मत देने का अधिकार नहीं होता है तो कौन जस्ट अब लोगों उपर में देखा वही बात है यहाँ पर माहा नयवादी option D को हो जाता है अनुच्छे 371 के को नागालेंड के राज्य से संबंधे 371 के को देखे नेक्स्ट क्या है कि पौधे में होने वाली किरियावों में से एक जो इनका तापमान कम कर सकती है होती है उसको लोग क्या कहते है वासपुत सर्जन ठीक है वासपुत सर्जन option B को टिक करे के नेक्सक्ट कैस के किकिरिया के ृश्ण सरूप बौधमें उक्सीजन का निखास एक कार्बन डैक्स्टा का अवसोशन होता है कि कैस कर्या के द्वारा को पौधे declined करT को इसक्रिविस करते प्रकास संस्लिचन के माध्यम से option ए को में नेक्सक्कर नेक्स्टक करेंग ऑन तो ध्यान रखेगा बाबर ने अपनी आत्मकता खुद से लिखी थी तुज़ा के बाबरी नाम से और ये किस भाषा में लिखी थी तुरकी भाषा में ऑपसन हम C को टिक करेंगे कभी कभी questions पूछाता है कि मुंबया नामकपत सहली का जर्में दाता कौन है तो बाबर है ये चीज ध्यान रखेगा next questions है कि समिधान के कि सनुछेद के प्रावधानों के अंतरगत भारत सरकार दोरा भारत ततन, पदम भिभूशन, आदी अलंकरन प्रदान किये जाते है किस आर्टिकल के तैद और ये आर्टिकल हो जाते है अठारा option हम B को टिक करेंगे अठारा next one दिखिए क्या है कि निम्न में से कौन एक पादप हार्मोन है निम्न में से कौन एक पादप हार्मोन है तो यहाँ पर सही answer होगा cytokinin एक प्रकार का पादप हार्मोन है option B को टिक करेंगे हम यहाँ पर पढ़ सकते हैं कि पादप हार्मोन जीने फाइटो हार्मोन भी कहते है रसायन होते हैं जो पादप के विकास को विनियमित करते हैं पादप में मुक्यतब पाँच प्रकार के हर्मोन पाय जाते हैं औक्सिन, जिब्रेलिन, अमले cytokinin, इताइलिन और यहाँ पर पढ़ सकते हैं S-Besicum cytokinin हर्मोन की खोज मिलर ने 255 में की थी और इसका प्रमोक के कारेक कोसी का विभाजन को प्रेडित करना है next question देखिए क्या कि oxygen से संबंदित कौन सा कथन सही है तो जल्दी से comment कीजिए कि oxygen से संबंदित कौन सा कथन यहाँ पे सही है equations और यहाँ पे बताना है आपको की comment करके कि oxygen की यह खर पत्वार को नस्ट करता है उप्रोक्त सभी यानि option हम D को यहाँ पे टिक करेंगे ठीक है next questions क्या क्या रहा है कि निमलीखित में से कौन सा हार्मोन पादब को सीखाओ को इस प्रकार बढ़ने के लिए प्रेडित करता है जिससे पादब की और मुड़ा हुआ प्रतीत होता है तो इस questions का सही answer हो जाता है oxygen ठीक है option B को टिक करेंगे oxygen next questions है कि निमलीखित भारती सासकों में से अकबर के समकालिन कौन थी या फिट था अकबर के समकालिन कौन थी या फिट था रानी दुरगावती आप्सन एक वुटिक करेंगे ठीक है रानी दुरगावती next questions कि निमलीखित में से कौन सुमेलित नहीं है तो बताए कि निमलीखित में से कौन सुमेल नहीं है तो देखे यहाँ पर मारा सही answer क्या होगा Lord करने वालिस थाई बंदबस्त बिल्कुल सही Lord विलेज़ी सहीक संदी प्रणालई बिल्कुल सही है Lord इस्टिंग्स की बात करें तो दुइश्टीय मराथा यूध यह पॉइंट कला थे क्योंकि दूइश्टीय मराथा यूद के समय Lord विलेज़ी का सासन था और Lord हिस्टिंग्स करें तो तिर्तिय उंग्ल माराठा के साथ इनका समंद कह सकते हैं और लॉर्ड विलियम बेंटिंग 1829 का सत्रावा रेगुलेजन यह बिल्कुल सही है तो यहां पर हमारा सही आंसर होगा ऑप्सन सी जो की सुमेलित नहीं है नेक्स्ट क्वेजन की किस सी के गुरू ने विद्रोही राजकुमार खुसरो की सहाता धनेवम आसिरवाद से की ती यह क्वेजन भी कई बार एक्जांस में रिपीट हुआ है ध्यान रखेगा तो देखें यहां पर हमारा सही आंसर क्या हो जाता है हम यहां पर आप्सन किसे किख करेंगे सीखो गुरू अरुख य क्षुच बिल्कूल क्रेक्ट हो को अच्छा मैं अब से पोछो कि गुरू अरुजंदेव सीखो के कौन्से नंबर के गुरु थे जल्दीक मैं आपको बताता हूँここ कौनसे गुरु थे जल्दी से कमेंड की जे वीडीयो को रोकी और कमेंट कीजिए तो अगर आपने वीडियो को रोक करके सही अंसर दे दिया तो बहुत-बहुत सुग्रिया मैं आपको बताता हूं कि देखे गुरु अरजुन देव सीखो के पांचवे नंबर के गुरु थे और कैसे याद रखना है अरजुन यानि कि पांच पांडो में से ए तो इसकी अधिक्स्ता कि तो उसमें जो सबसे वरिष्ट जो नेता थे वो कौन थे डॉक्टर सचीदान सिन और इन्हों नहीं अधिक्सता की थी option हम B को टिक करेंगे जैगा चलिए नेत्ट कुछिसं किया है कि उत्तर प्रदेस में होली के तेवहार पर लठमार होली दहीं मनाई जाती है कहां पर तो यहांपे मरेद सखी ऑन्सर क्या होगा option हम ब को टिक करेंगे बरसाना में और बरसाना कहांपे पड़ता है तो यह मतुरा का एक district कह सकते हैं मतुरा जीला का एक सहर है मतुरा जीला का एक सहर है बरसाना ठीक है नेक्स्ट कोईशन की बुद्ध को प्रबोध कहां प्राप्त हुआ था बुद्ध को प्रबोध जो है वो कहां पर प्राप्त हुआ था प्रबोध का मतलब हो गया कि बुद्ध को ग्यान कहां पर मिलाता तो बिहार के बोध गया में ठीक है बिहार के बोध गया में ओप्सन बीस होगा नेक्स्ट क्वेशन से कि सिवाजी महराज को राजा की उपादी किसने प्रदान की थी सिवाजी महाराज को राजा की उपादि किस ने प्रदान की थी तो देखे, इस question का right answer हो जाता है ऐरंग जेब औरंग जेब नहीं सिवाजी को महारा sorry राजा की उपादि प्रदान की थी C को टिक करेंगे नेक्स्ट वन की निमली खित में से कौन सी जंजाती उत्तर पर्देश और उत्तराखंड से संबादी थे तो ध्यान रखेगा उत्तराखंड उत्तर पर्देश और निपाल की तराई के साथ हारु जंजाती का संबन्द है यहाँ पर B बिल्कुल सही आंसर हो जाता है नेक्स्ट वन की निमलीखित में से कौन सा तट पस्चमी तट का भाग नहीं है तो पस्चमी तट का भाग नहीं है कौन सा तो कोरो मंदल तट जो पुर्वी तट का भाग है इसलिए हम आप्सन डी को टिक करेंगे पस्चमी तट का भाग नहीं है देखें नेक्स्ट के लिए अपमारे साथ प्रेपेशन कर सकते हैं ठीक है तो सुनहर किसको किसको जोड़ता है तो सुप्रियर जील और हुरंज हुरोंज हिल को जोड़ता है ऑप्सन हम B को टिक करेंगा नेक्शन कहेगी 2011 की जनगर्णा के अनुसार निमलिखित राज्यों में से किस एक का नगरी करन एस्तर निम्तम है सबसे कम नगरी करण की बात करें तो कैस का है सबसे कम नगरी करन वाला राज्य हम कह सकते हमाचल परद्द और सबसे पूछा जाता तो गोवा को टिक करते tuh कि सरोच नयाले के अधिकार छेत्र में ब्रीधी करने का अधिकार किसे प्राप्त है संसद को सी को टिक करेंगे संसद को नेक्स्ट दिखी की कि यदी चौदा दिन के अंदर विधहान परिसत बीत विध्यक को नहीं लोट आती है तौ दोनों सदनों द्वारा पारित माना जा заключ करेंगे दोनों दौरा पारित माना जाएगा next questions की television की दुरस्त नियंतरन के लिए किस प्रकार के विधु चुमक के विकरण का उपयोग किया जाता है simple सी भासा में कहें तो जो remote होता है उसमें remote जो TV का remote होता है तो उसमें हम कह सकते हैं कि विधु चुमक के विकरण का पर्यूग किया जाता है तो उसमें infrared का उपयोग करते हैं यानि अवरक्त किरण का उपयोग किया जाता है option ए सही आंसर हो जाता है next one की पेरियार अभिहारण प्रसीदे बते की पेरियार अभिहारण प्रसीदे किस के लिए तो ध्यान रखेगा प्रियार अभिहारण जंगली हात्यों के लिए प्रसीदे और प्रसीदे और प्रियार केरल में स्थीथे option हम यहाँ पे D को टिक करेंगे next questions की रेगिस्तान में पैदा होने वाले पौधे क्या कहलाते है रेगिस्तान में पैदा होने वाले पौधे को हम लोग क्या कहते है क्या होगा सही अंसर रेगिस्तान में पैदा होने वाले पौधे को हम लोग Zero Fights कहते है option C को टिक करेंगे Zero Fights next questions क्या है कि तलाबो और कुऊओं में निम्न में से किस एक को छोड़ने से मच्छोडों को नियंतरित करने में मदद मिलते हैं। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं गैंबूसिया। ठीक है गैंबूसिया को टिक करेंगे और अप्सन सी करेक्ट आंसर हो जाता है। दोस्तों अविताग इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार मैं फिर से रिक्विस्ट करता हूं के वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ सेर कर दीजिए। तिर्थिय पंच वर्षी योसना की कारे नेती में सरवाधिक बल किस छेतर में विकास को दिया गया था। तिर्थिय पंच वर्षी योसना। तो राइट अंसर विल बी ऑप्शन एक क्रिसे ठीक है, क्रिसी को ध्यान रखे का ऑप्शन एस सही अंसर हो जाता है। नेक्स्ट कोईसन्स यह कि भारत में लिगनाइट कोईले का सरवाधिक जमाव पाया जाता है तो बताएं कि भारत में लिगनाइट कोईले का सरवाधिक जमाव पाया जाता है option D को tick करेंगे तमिल नाडू ठीक है लिगनाइड कोईले को भूरा कोईला के नाम से भी जाना जाता ये questions भी कई बार पूछा गया कि भूरा कोईला किसे कहते हैं लिगनाइड को भूरा कोईला का जाते हैं ठीक है तो यह थी हमारी आज की 50 questions और एक बार फिर से मैं आप से माफ ही चाहूंगा कि 10 questions मैंने करन्ट अफैसा इंक्लिवड नहीं कर पया है थोड़ा साथ टाइम के वज़ा लेकिन आपका regular जो 60 questions चलता था उसी तरह से चलेगा ठी तो क्यूच का questions यह रहा क्यूच का questions राइटेंसा नीचे comment करके बता दीजिगा कि भारतिया चेत्र में इस्ती दो ज्वाला मोखी द्वीप कौन से जितना अच्छे से explain करेंगे बहुत अच्छी बात है वीडियो अच्छी लेगी तो लाइक कर दीजिगा अपने दोस्तों क साथ share कर दीजिगा वीडियो कैसी लेगी नीचे comment करके बता है और जो भी मैरे questions पूछे उसका राइटेंसा नीचे comment कर दीजिगा मिलते हैं किसी और वीडियो में next topic के साथ thanks for watching keep watching keep learning have a good day